हलो प्रीवर्स डेली ही टिप्स में आपका स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में आप रताऊंगी आड़ू खाने के फायदे जी हाँ दोस्तों पीच जिसे हम हिंदी में आड़ू के नाम से जानते हैं ये रस से बढ़ा हुआ और स्वाद में मीठा होता है जी हाँ बाहर से देखने में काफी हद तक सीट जैसा दिखता है जी हाँ फ्रेंट्स अपनी बहतरीन खुबियों के लिए ये फल काफी ज्यादा जाना जाता है और देखा चाये तो एक काफी कमाल का फल है इसके लावब इसका मुलायम चिलका, हल्का, पीला लाल रन और हल्की मीठाष तो इसकी खुबी है ही लेगिन इस सबसे अलग पी च्यान के आडू में बहुत सारे enzymes, profurltic vitamins और fiber के उच्च तर के कारण ये हमाँ शरीर के लिए बहुत ही फैरीमन है साथ ही प्रेंट्स आड़ू में शरीर को healthy रखने वाले तत्वों की एक पुरी force C है जिसमें विटामिन A, वीटा के रोटीन, विटामिन C, फोलेट के लावा calcium, potassium, magnesium, iron, phosphorus, zinc और copper भी होता है साथ ही एक कम calorie के होते हैं और इंग में कोई saturated fat काफे cholesterol भी नहीं होता है तो आईए जानते हैं आड़ू खाने के क्या फैदे हैं फ्रेंट्स अगर आप हमारे चैनल पे new हैं तो इस चैनल को subscribe कर लीचे और साथ ही बेल आइकॉन को भी प्रस कर दीचे ताकि आपको हमारी सभी latest videos की updates मिल सकें दोस्तों इसका सबसे पहला फैदा है pregnancy के दोरान जी हाँ आड़ू में vitamins और minerals मौझूद होते हैं जो कि गरभवस्ता के दोरान बहुत ही फैदिमन होते हैं इसके लवा friends इसमें मौझुद विटामीन C, बच्चे के हड़िया, दान, पच्चा, मांस्पेशिया और साथी बच्चे के रख्वाहिकाओं के स्वास्त विकास में मदद करता है साथी friends ये iron के अवर्शोशन में भी मदद करता है जो कि गरभवस्ता के दोरान बहुत ही महत्वपून होता है और हाँ friends आड़ो में potassium भी होता है जो कि गरभवस्ता के दोरान मांस्पेशियों की आंटन और समानिय वाथ हकान को कम करनी में मदद करता है इसके साथ साथ friends ये गरभवस्ता के दोरान आसेडिटी और दर्ज जैसी प्राबलम से भी बिचाता है इसलिए अगर आप गरभवती यानके pregnant महीला है तो ऐसे मिया पीच यानकी आड़ो का सीवन जरूर करें ये आपके लिए बहुत ही healthy fruit है दोस्तों इसका दूसरा फाइदा है वजन कम करने के ये चीहां ये दिखने में तो बड़ा और ठूस होता है लेकिन इसमें बहुत ही कम calorie मिलती है एक बड़े साइस के आड़ो से आपको सिर्फ 68 calorie ही मिलती है इसलिए फ्रेंड्स अगर आप इसे नाष्टे में लेते हैं तो ये आपके पेट को भरा हुआ रखेगा जिसके आप लंग से पहले आप unhealthy चीज़े खाने से बचवाएंगे और आपका weight भी तंभच आएगा इसलिए अगर आपको अपना वजन maintain में रखना है तो ऐसे मिया पीच यान की आड़ो ज़रूर खाएं दोस्तों किड्नी प्राब्लम्स को करता है दूर छी हाँ पीच में अधित मात्रा में पाया जाने वाला potassium आपके किड्नी के लिए बहुत ही फैदेमन है साथ ही फ्रेंड्स ये आपके यूरिनरी ब्लाडर के लिए cleansing agent की तरहों काम करता है जिससे कि हमें किड्नी से चुड़ी बीमारियों से दूर रखता है और हाँ फ्रेंड्स ये किड्नी में होने वाले स्टोन यान की किड्नी स्टोन को दूर करने में भी बहुत ही helpful होता है इसलिए आप भी ज़रूर खाएं और अपने किड्नी को बनाएं healthy दोस्तों आँखों के लिए है फैदेमन जी हाँ अगर आप अपने आँखों को स्वस्थ और उनकी विजन पावर अच्छा रखना चाहते हो तो आपको एफ़ल ज़रूर खाना चाहिए क्योंकि आड़ू में वीटा के रोटीन नांका योगिक पाया चाता है जो कि हमारे इस चरीड में वीटामीन A के बनने के लिए बहुत ही ज़रूरी है जी हाँ फ्रेंट्स वीटामीन ने हमाएं आँखों के रेटीना को स्वस्थ रखने में बहुत ही मदद करता है इसके लावा बीटा के रोटीन रतोंदी जिसी मिमारियों से भी बिचाता है इसलिए आपी पी च्यान की आड़ू का सेवन करें और अपने आँखों को रखें हल्ली दोस्तों बधहस्मी दूर करें पी जी हाँ आड़ू में फैबर ज्यादा मातरा में पाया चाता है इसलिए बदहस्मी दूर करने के लिए आड़ू को खाना चाहिए जी हाँ फ्रेंट्स आड़ू के सीवन से बदहस्मी और सौती सा खट्टी डगार से आपको छुटकारा मिल चाहेगा इसलिए अगर आपको खट्टी डगार या फिर बदहस्मी की प्रब्लम हो तो इसे मिया पीच यानकी आड़ू ज़रूर खाएं और अपने आपको रखे हिल्ली दोस्तों ब्रेंट यूमर होनी से बचाता है आड़ू च्छी हाँ आड़ू में आंटियोकसिदेंस पायच राते हैं जो कि आपके दिमाग के लिए बहुत ही ज्यादा लापकारी होते हैं च्छी हाँ फ्रेंट्स इस चमतकारी फल को रोजाना खाने से ब्रेंट यूमर जिसी खतनाग बीमारी के खत्रे से बचाजा सकता है इसलिए आप रोजाना पीच खाया करें या आपके ये बहुत ही ज्यादा हेल्दी रहेगा जटे बालों की प्राब्लम को करता है कम च्छी हाँ आड़ू बालों को मस्बूती प्रदान करता है जिन लोगों को बाल जोनी की समस्किया होती है उन्हें हर रोज एक आड़ू यान की पीच का सेवन ज़रूर करना चाहिए इससे उनकी बाल हेल्दी मुलायां और साती मोटे भी हुच वाएंगे दोस्तों यूरिन इंफेक्शन में है फैदेबन ची हाँ आड़ू में पटाशियू होता है जो कि हमारे डाड़र को साफ रखता है इसलिए लिए में तुरूपसेस का सेवन करने से यूरिन की कोई भी समस्क्या नहीं होती है इसलिए फ्रेंड्स अगर आपको यूरिन से जुड़ी कोई भी परिशानी हो तो ऐसे में आप पीच यानकी आड़ू ज़रूर खाएं क्योंकि आपके लिए बहुती ज्यादा हेल्दी फ्रूट है दोस्तों मस्बूत हड़ियों के लिए खाएं पीच यानकी आड़ू ज़रू आप चाहे किसी भी उम्र के क्यों ना हो आड़ू आपकी हड़ियों को इतनी दाकत दे देगा कि आसानी से आपकी हड़ियां कमसुरी के विज़ा से तूटेगी नहीं जी हाँ माताओं में होने वाली मुख्य समस्क्या औस्टियो प्रैसिस को आड़ू से आसानी से दूर किया ज़र सकता है यही नहीं फ्रेंड्स इसे चोड़ों का दर्दवा गार्किया में भी रहात मिल चाती है इसलिए अगर आपको हड़ियों से चुड़ी किसी भी दहा की कोई भी प्रॉब्रम है तो ऐसे मियां पीच यानकी आड़ू ज़रूर खाएं यह आपके हड़ियों की मजबूती के लिए बहुत ही अचा है इसलिए आप भी आड़ू खाएं और अपने हड़ियों को बनाएं मजबूत दोस्तों एनर्जी देता है पीच जी हाँ फ्रेंट्स सुभा के समय नाष्टे में आड़ू खाने से आप दिन पर एनर्जीटिक फील करते हैं इसलिए आड़ू का सिवन करने से आपको थका मेंसूस नहीं होती है इसके लावा फ्रेंट्स हमारे शरीड में विटामीन सी की कमी को भी दूर करता है आड़ू यानकी पीच जी हाँ इसमें विटामीन सी की अधित माका पारिच आती है यह हमारे इम्यून सीस्टम को भी ताकत देने के अलावा उसे बीमारियों से भी बिचाता है इसलिए फ्रेंट्स अगर आपको भी अपनी इम्यून सीस्टम को मजबूत बनाना है तो ऐसे मियाँ पीच यानकी आड़ू ज़रूर खाए और अपनी आपको रखे हल्दी निए लिक ःतूम्स अफदी च्टम अपता है जड्यून सीस्टम को गया जखाए तो कि अपना है टिए स्टमिट वीम्यून सीस्तिंट अबंड़ूर विह को आपकोछिए अपको प्रश्यूर मेश्यूरू मेल जबता आपको स्टमी इंजोर एंच फिस वी स्वीम्यूरू झाल झाल